Hello everyone, hope you all are doing well and safe. तो इस वीडियो में आपको मिलेंगी बहुत सारी जानकारी bride और ग्रूम के लिए, दोनों के लिए ही है। दोनों के लिए ही मैं कुमकुम आदि और कामा आयुर्वेदा जैसा ऑयल बनाऊंगी। दोनों ही लगा सकते हैं, दोनों ही टिप्स को फॉलो कर सकते हैं। तो पहले मैं टिप्स ये दूंगी कि आपको स्ट्रेस नहीं लेना है। स्ट्रेस बिल्कुल मत लीजिए क्योंकि स्किन सेंसिटिव हो जाती है और स्ट्रेस लेने से आपकी जो स्किन है वो ऑयल प्रोड्यूस करने लगती है, जिससे पिंपल आ सकते हैं, ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स आ सकते हैं। आपकी स्किन अच्छी होनी चाहिए। मेकअप हमेशा नहीं रुकेगा, ब्राइडल मेकअप जो है वो उसी टाइम तक रहेगा, उतनी जो मोटी लेयर है वो उसी टाइम तक रहेगी। हाँ, जो लोग मेकअप कर लेते हैं वो तो खैर कर ही लेंगे, पर जो लोग मेकअप नहीं कर सकते हैं तो प्लीज़ स्किन को इतनी अच्छी रखिए कि मेकअप हटने के बाद भी लोग, लोगों का जो मुंह है वो ऐसा हो जाए, ठीक है। तो मेकअप अच्छे, सॉरी स्किन को अपनी अच्छी रखिए, ठीक है। और नेक्स्ट मैं बात कर लेती हूँ कि शावर से पहले सॉफ्ट ब्रश आता है, एक अवेलेबल है मार्केट में, तो वो वाला ब्रश यूज़ करें शावर लेने से पहले, नहाने से पहले वो वाला ब्रश यूज़ करें, ठीक है। तो उससे क्या होगा, आपकी जो स्किन है वो बहुत ब्राइट होगी, लाइट होगी और स्किन में इंटरनली ग्लो आएगा, वो डेड सेल्स को रिमूव करता है। तो वो वाला जो ब्रश है वो कहीं कहीं अवेलेबल होता है, मार्केट में मिल जाता है और कहीं कहीं नहीं भी मिलता। मैं आपको लिंक दूंगी, वो वाला bride और ग्रूम है तो वो वाला ब्रश मंगा सकते हैं, वो आपकी स्किन को बहुत अच्छा करेगा। और मैं एक और टिप्स दूंगी कि आप पहले से ही जो भी ट्रीटमेंट लेने हैं आप वो पहले से लीजिए, बाद में कोई एट ए टाइम ट्रीटमेंट मत लेना, क्योंकि कुछ भी हो सकता है स्किन पे। आपको थ्रेडिंग करनी है, वैक्स करनी है, पहले से करके रखिए। लेज़र ट्रीटमेंट कराना है, पहले से ही करके रखिए, बाद में कुछ नहीं करना। तो मैं बनाऊंगी कामा आयुर्वेदा जैसा और कुमकुम आयुर्वेदा जैसा ऑयल, जो कि बहुत महंगा है, सब लोग अफोर्ड नहीं कर सकते। तो आप उसे बनाइए जो मैं बनाने वाली हूँ, उसके बेनिफिट्स बहुत सारे हैं। अगर आपकी शादी नहीं भी है, आपकी स्किन डल है, तो आप उसे बनाकर लगाइए। और मेरा आफ्टर बिफोर ज़रूर देखना, क्योंकि अंतर बहुत ज़्यादा मालूम पड़ रहा है, ठीक है। तो उसको
तो हम एक चम्मच के करीबन ऑलिव ऑयल लेंगे और तीन चम्मच करीबन कोकोनट ऑयल लेंगे। अगर आपके पास ऑलिव ऑयल ना हो तो आप आलमंड ऑयल ले सकते हैं। आपके पास वाइल्ड टर्मरिक हो तो आप उसको ले सकते हैं, वरना घर पे जो मिलने वाली होती है वो ले लें, वरना कच्ची हल्दी भी ले सकते हैं जो मिलती है। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ चक्रफूल। चक्रफूल प्रमोट करता है कोलेजन प्रोडक्शन को।
रिंकल को गायब करता है और स्किन के जो लार्ज पोर्स होते हैं उसको श्रिंक करता है। आप अगर चाहें तो ड्राई रोज़ पेटल्स डाल सकते हैं। मेरा जो बना हुआ है उसमें ड्राई रोज़ पेटल डला हुआ है, इसलिए मैंने ये ज़रा सा बनाया है। अब मैं आपको इसको लगा कर दिखाती हूँ कैसा लग रहा है। ये सेम कामा आयुर्वेदा है, सेम कुमकुमादि ऑयल जैसा ही है, वैसे ही वर्क करता है। ये स्किन के अंदर जाके डेड सेल्स को बहुत अच्छी तरह से रिमूव कर देता है। ये डेड सेल्स को बहुत जल्दी रिमूव करता है। आप शावर से पहले लगा सकते हैं, शावर के बाद लगा सकते हैं, पर हाँ थोड़े कपड़े हल्दी वाले हो जाएंगे तो आप पहले ही लगा लीजिए, फिर नहा लीजिए। टेन मिनट रख के इसे वॉश कर लीजिए।
तो मैं bride के लिए ये कहना चाहूँगी कि आप हाथ की और पैर की मसाज करिए। क्रीम नहीं है, ऑयल नहीं है, आप मलाई से मसाज करिए, जिससे स्किन हो जाती है ब्राइट और मॉइस्चराइज। और आप दोनों टाइम पर moisturiser का प्रयोग करेंगे, स्किन को खाली नहीं छोड़ेंगे क्योंकि रिंकल बहुत जल्दी आते हैं। ठीक है, फेशियल वगैरह कंटिन्यू रखना जिससे स्किन में ग्लो बना रहे। पानी बहुत सारा पीना जिससे स्किन और बॉडी और बाल भी स्कैल्प यानी कि हाइड्रेट रहें। इन सब चीज़ों का ध्यान आपको देना पड़ेगा। मैं एक बनाऊंगी ubhtan, जो उसके जो बेनिफिट्स हैं उसके बेनिफिट्स बहुत सारे हैं, उसकी तो सीरीज आनी चाहिए जब आपको बेनिफिट्स पता चलेंगे। पर हाँ, अभी मैं आपको बेनिफिट्स शॉर्ट्स में बता दूंगी। और ये वाला जो ubhtan है ये कोई भी लगा सकता है, ग्रूम नहीं भी हैं, bride नहीं भी हैं, वो भी लगा सकती हैं। और अगर bride और ग्रूम बनने वाले हैं तो स्किन में ग्लो चाहिए तो ये बहुत अच्छा है, तो आप प्लीज़ बनाइएगा। तो चलिए मैं बनाऊंगी ubhtan.
तो हमें चाहिए बेसन, rose petal, dry rose petal चाहिए, चावल का आटा चाहिए एक चम्मच के करीबन, आपको जितना लगाना हो उतना देख लीजिएगा। फ्रेश मिल्क चाहिए और हमें चंदन पाउडर चाहिए और कॉफ़ी चाहिए। ये जो ubhtan है वो स्क्रब का काम भी करेगा। पहले हमको लेना है बेसन। जो बेसन है वो डर्ट को रिमूव करता है, एक्सेस ऑयल को भी रिमूव करता है। मैं डाल रही हूँ rose petal, dry rose petal का पाउडर है, ये मैं रखती हूँ हमेशा अपने पास, तो ये मिला लीजिए। ये एज अ स्क्रबर काम करेगा स्किन पे। मैं ये डाल रही हूँ चंदन का पाउडर, ये भी आप डाल लीजिएगा। और उसके बाद मैं डालूँगी चावल का आटा है, चावल का आटा डाल लीजिए, जो कि स्किन को टाइट करेगा और वाइट करेगा, स्क्रब में भी काम आएगा। यहाँ पाउडर भी डाल सकते हैं। और मेरा जो ये है ये पसीज गई थी अंदर से, तो मैंने पानी डाल दिया है, जिससे उसका जो है बेनिफिट वो पूरा आ जाएगा ubhtan में। और पाउडर है तो पाउडर डाल लीजिए, बाकी तो स्क्रब के तो रूप में सभी काम करेंगे ही, और बेनिफिट्स भी सारे आ ही जाएंगे, स्किन पर गुडनेस पूरी आएगी।
Ubhtan जो है वो स्किन को डीपली क्लिनज करता है। इसमें टर्मरिक डालना ना भूलें, अपने हिसाब से टर्मरिक डाल लीजिएगा। अगर आप bride & groom हैं तो बहुत सारी टर्मरिक मिलाइए, अगर आप bride & groom नहीं हैं तो थोड़ी सी कम मिलाइए, क्योंकि हल्दी फिर साफ पता चलेगी कि आपने लगाई है। और ubhtan जो है वो स्किन को डीपली क्लींज करता है, फेशियल हेयर को भी रिमूव करता है, एक्सेस ऑयल को भी रिमूव करता है और स्किन को साफ करता है। जितनी भी डर्ट हुई है, सन बर्न हुआ है, मेलाज्मा है, तो उनको भी ubhtan लगाना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने हाथ में भी लगा लिया है और यहाँ पर अब मैं फेस पर लगा रही हूँ। आप मेरा फेस देखना, और फेस तो आपने मेरा पहले भी देखा ही है, तो अब लगाने के बाद देखना कितना क्या है, क्या हुआ, क्योंकि इसके जो बेनिफिट्स हैं मैंने ये शॉर्ट्स में बताए हैं। अगर आप जानना चाहेंगे तो इसकी बहुत बड़ी सीरीज़ बन सकती है, इतने सारे इसके बेनिफिट्स होते हैं। शादी होने वाली है तो ज़रूर ऐसा वाला ट्राई करिए 20 दिन पहले से।
बताइए मेरा वीडियो कैसा लगा और ज़रूर लगाइएगा, ये बहुत सारे बेनिफिट्स है, कोई भी साइड इफ़ेक्ट आपको नहीं मिलेंगे। और बने रहना मेरे साथ, मैं मिलूंगी फिर एक नई जानकारी के साथ, नई वीडियो के साथ। बाय।